मोरली कोरेक्ट बिहेविर बाइदा बिजनसेज वेवसाय त्वारा नैतिक रूप से सही आचन करना क्या है डिस्टिप्लिन, एथिक्स, सोशल रिस्पॉंसिलिटी या नन अब दा अबोव ये कोशन बहुत इजी है वैसे तो देखा जाए तो तो मेरे हिसाब से तो इसको हम एथिक्स से बोलेंगे तो बिजनस अगर अच्छे से कोई विवहार कर रहा है नैति रूप से सही आचन कर रहा है तो इसको नीती शास्तर बोलते हैं क्या एथिक्स एथिक्स ही होते हैं जब हम एथिक्स को फॉलो करते हैं तो एक business को dopo ethics तब कहा जाता है जब उसके जो काम होते है ना society के पक्षमे होते हैं ethics एक business के काम होती है नैथिक कई विसके जब जब अपने ethics क्minister को फॉलो करता है तो उसकी जो remember तो इससे जनता का विश्वास भी मिलता है और हमें सफलता सकस्स भी मिलती है तो हमको एथिक्स को फॉलो करते रहना चाहिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं कोश्चन नमबर 41 ठीक है कहता है कि एथिक्स इस ड्राइव फ्रम दा एंशेट ग्रीक वर्ड एथिक्स की उत्पत्ति ग्रीक शब्द कि कहां से हुई है मॉस एथिक्स यह एथिकोज यह इन में से कोही नहीं तो इन में से reality में कोई नहीं है क्योंकि ethics word की जो उत्पत्ती होई है न एथोस से होई है तो ध्यान रख लेना इस word से होई है जो नैतिकता जो शब्द है ग्रीक word का जो एथोस है इस शब्द लिया गए इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि society में business के character, wichar या जितने भी standard है उससे होता है तो भीजनस की जो morality होती है न ये नैतिक wichar है बोले तो moral values के लिए जी नैतिक wichar जो business के काम करने के तरीके का mark दर्शन करते है ठीक है business को काम कैसे करना है जैसे हमको पता है न कि हमारे भी daily routine की life में हमारे भी कुछ ethics होते है चोरी नहीं करना, इमान दर रखना है है न किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पूंचाना, जूट नहीं बोलना है, relationship में इमान दर ही रहनी है तो यह ethics होते हैं, जैसे life में एथिक्स होते हैं, कुछ values होते हैं, moralities होते हैं, वैसे business में भी कुछ ethics होते हैं तो business में जो ethics होते हैं वो business को चलाने के लिए मारदर्शन करते हैं तो इसी तरह से हमारी life में जो ethics होते हैं ये हमारी life को बहुत आगे लेके जाने के लिए हमारे काम आते हैं तो that is ethics ठीक है तो जैसे personal life में हमारी खुद के खुद ethics होते हैं इंसानों के ethics होते हैं बिजनस के भी कुछ ethics होते हैं जो हमको आगे ले जाने में हमारे business को या हमारे life को आगे बढ़ाने में काम आते हैं आगे देखते हैं तो any economic activity to generate profit ऐसी कोई भी economic वेटे जिससे मेरे profit generate होते हैं उसको क्या बोलते है business trade, commerce या profession इसको बिजनस बोलेंगे क्योंकि business के अंदर हमारा सारा जाता है वो ट्रेड है या profession ने सारे के सारे आते हैं क्योंकि आपने 11 की book में देखा होगा कि बिजनस में सारे आते हैं तो बिजनस में product या service के production, sales से related जितनी भी economic activity इन सबका total है तो इसमें industry कह लो, business कह लो, commerce कह लो यह सारी आते हैं तो यह तो इसके सिरफ पार्ट है ठीक है तो अपने को ध्यान रखना है next question देखते है, question number हमारा यह I think 40, question हमारे हो चुग है, question number 43 है social responsibility of business is based on, किसी business की social responsibility तो किसके उपर based करती है profit motive, service motive, trustorship theory या bought two and three, देखना अपने को किसमें तो business की social responsibility होती है, किसके उपर based होती है ठीक है, business की जो social responsibility होती है, यह service motive की होती है और trustorship theory के base पे भी होती है, ठीक है, यह एक theory है, यह इसके base पे रहे तो answer मारा D रहेगा, ठीक है, तो hard D bowen है hard D bowen के according इन्होंने बताया था, यह answer ठीक है, कोई person है hard D bowen, उनीक according है यह आगे देखते हैं हमारा next question, minimum number of director in the private company, एक private company में जो minimum director होती है कितने होते हैं, 237 या 12, 237 या 12, तो अपने को देख रहा है companies act हमने देखा था 2013 की section 149 subsection 1, companies act 2013, section 149 subsection 1, उसके according हमारे जो company के जो director होते हैं, वो हमें appoint करने बहुत जरूरी होते हैं, अगर हम public company की बात करें तो public company में कम से कम three director होने बहुत जरूरी है, जबकि private company के matter के बात करें हमें तो कम से कम हमें फारत दो director और एक हमारा owner होना चाहिए, जो solo proprietorship के अंदर हमारा एक निर्देश को होने बहुत जरूरी है, तो देखना है, जो हमारी one man company होती है, उसमें तो एक director होना बहुत जरूरी है, private company में बात कर करें तो कम से कम तीन director होने बहुत जरूरी है, आपको मैं फिल से बोल रहू हूँ, private company के मामली में दो है, पबली कमपनी के मामले में कम सकम तीन है, है ना, वन मेन कमपनी में वन है, बट एक कमपनी अधिकतम, मैक्सिमम 15 डिरेक्टर्स को या पॉइंट कर सकती है, 15, नेक्स्ट कोशन क्या है, आंतरप्रियोर्शिप भी बेस्ड और, रिस्क, इनोवेशन, या बोथ 1 और 2, या नन अ अब ओव, वैसे आंतरप्रियोर्शिप हमने डिसकस किया था, काफी कुछ, तो आंतरप्रियोर्शिप को रिस्क भी देखना पड़ता है, रिस्क तो होता ही होता है, इनोवेशन भी होती है, तो इनोवेशन तो सबसे खास बात है, हाला कि हर बिजनस में रिस्क तो रहता ही काम कर रहा हूँ रिस्क तो है परेटिवीटी भी तो है कुछ नवाई तो कर रह तो तो risk and creativity दोनों के दोनों बाते इसमें आ जाएंगे तो जब हम कुछ नया काम करने का risk ले रहे हैं high level का तो profit कमाने की possibility भी बहुत ज़ादा है ये भी बात अपने को ध्यान अखनी है A या R Is a professional money manager who makes risk investment from a pool of the equity capital to obtain a high degree return on the investment dash एक पेशिवर धर्म परमंदक है जो समता पुझी के एक पल कूप से जोखीम उठाकर निवेशकों पर high rate पर profit हे तू investment करता है तो venture capitalist बोलते हैं entrepreneur बोलते हैं business man बोलते हैं या buyer बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं देखो venture capitalist yes definitely venture capitalist उद्यम पुझी पती तो ये एक professional money manager है या धन परबंदा कहलो जो equity capital के pool से जो किम उठाकर risk लेकर और investor पर high rate पर लाब कमाने हैं तू invest करता है मला हम सामने वाले से पैसा लेते हैं उनके उपर हम high rate से उनके पैसे कोई investment करेंगे profit बहुत सरा कमानेंगे तो risk वाला काम भी होता है बहुत दार रिस्क वाला काम होता ही है तो venture capitalist बोलते हैं यह उद्दम पुंची पती कह सकते हैं इसको आगे जो कोशन है the concept of social responsibility of business is rational because of तो social responsibility of business का उसका जो concept है rational वो क्या है तो नीमन कारणवास तरक संगत है professional management यह new social consciousness यह legal status है ना यह protection of its own existence तो इसके answer कौन को जोकते है A और B, B और C, A और C all of the above the concept of social responsibility of business is rational because of ठीक है इसमें चारो के चारो फिन आजाएंगे all of the things तो इसमें हमारा professional management भी है new social consciousness भी है legal status भी है protection of own existence भी है तो चारो के चारो उप्शन हमारी इसके अंदर आ जाएंगे ठीक है ओके next देखते है drone entrepreneurs are those who live on the RC entrepreneur वो होते हैं जो टीके रहते हैं innovation and new idea of the government victory of the others environmental factors दूसरों के परिशरम पर या बातावन के घटकों पर या दूसरों के जीत पर या सरकार के नवचार या विचारों पर किस की उपर टीके रहते हैं या पूचाए इसने drone drone पर टीकों बोले तो ai Aww यह वटी यह वो होते हैं जो time के according बदलने से इंकार करते हैं आप टाइम चेंज पॉपर गांची रहते हैं पांची कोणित हंट के रएते हैं यह इंट किसी नहीं किया वैसे इसेर सामना भी हो रहा है पता भी है है कि दो टाईम में एसी चलता रहा तक हम प्रजाती हो जाएगी भी काम करता रहते हैं इसलिए दूसरों के परिश्रम के पर टीके ज़्यादा ठीके रहते हैं ना इन्नोवेशन किसी नहीं किया वैसा इन्नोवेशन हम ले आए तो ऐसा इसा इसा चलता रहता है अगला कोशन है कि टूर्वाइन दा सोर्स अब बिजनस फाइनस इन अमोस्ट एक्णोमिकल वेज वेवसाइघ वित के स्तोतर को निर्धान अधिक्तम कि फाहिती तरीके से करना क्या दा प्लानिंग फंक्समेंट या कैपिर बजटि क्या बज़ सकते हैं ओके, see, right, the finance function of the management, इसका जो एक सर रहेगा, वो finance function of the management है, तो financial, जो भी हमारे business की finance के अंदर जो sources होते हैं, उसका अधिक्तम करने से करना प्रबंद के finance function में available होता है, ठीक है, तो किसी भी business के लिए finance एक important task होता है, और finance के जो भी sources होईगे, उसके अंदर आपको पता है कि equity, या debentures, या term deposit, या working capital, loan, इन सबको में लेके चलते हैं, तो इन sources का उप्योग अवशकता अनुसार किया जाता है, तो definitely यह finance function of management है, the next question is, according to Keith Davis, which one is not a barrier of the communication, Keith Davis के according, इसमें communication है कौनसी barrier नहीं है, physical, technological, personal या linguistic barrier, भाशाई अवरोद, इसमें से कौनसी communication की barrier नहीं है, पर देख लेना, person का नाम दिया हुए, Keith Davis के according, Keith Davis के according हमारे पास कौनसी communication की barrier नहीं है, तो Keith Davis के according अब बात करें, Keith Davis के according पते क्या है, communication एक person से, दूसरे person तक information और हमारी जो समझ है ना, को पारित सामने तक पुंचाने के परिक्रिया है, तो इसमें Keith Davis के according हमारे पास तीन बाधाया आती है, barriers आती है, communication की, जो पहली barrier है, वो है physical, दूसरी है personal, तीरी सीरी है, भाशा से related, linguistic barrier बोलते हैं, तो definitely इसके अंदर Keith Davis के according, जो हमारा technological barrier है, यह इनके according नहीं है, तो इनों नहीं पूछा था, कि Keith Davis के according, कौन सी हमारी communication की barrier नहीं है, तो definitely यह हमारी technological barrier है, ठीक है, तो यहां तक वैसे हमारे 50 questions cover हो चुके हैं, 5 questions और हैं, जल्दी से देख लेते हैं, advertising is a powerful communication force and it is also known, it is also important activity of, promotion mix, promotion control, promotion group या promotion channel, तो यह देखो धिहान से क्या दिया हुआ है, yes, promotion mix, इसका answer definitely हमारा promotion mix है, ठीक है, तो promotion mix, तो advertising एक बहुती effective communication करने के एक process होती है, पावर होती है, और promotion mix का important part है, ठीक है, परमुख करिया है, तो यहां नेक्ट कोर्शन इस कोर्शन नमबर 52, which one of the following is an attempt to eliminate unfair trade practice such as the surface products, adulteration and the dipstick producing etc, तो annuity वेपारिक प्रंप्राओं जैसे अपरमानिक उत्पाद, विलावट या कपट पूर्ण कीमन इधारन आदी को दूर करने का नियुर में से एक प्रियास कौन सा है, स्रक्षन वाद, उपक्त, consumerization, consumerism या group of consumer या इसमें से कौन सा है, तो यह अपने को बताना है, सबसे best option इसमें से कौन सा बनेगा, consumer guidance, ठीक है, तो consumer को यह कि रहे हम जब guide कर देते हैं, तो इन सब जोसे कहीं नहीं कहीं बस सकता है, consumer guidance, yes correct answer, तो consumer का अगर हम guidance करते हैं, तो वो सारी जोसे बस सकता है, तो consumer guidance society of India भी आपको पता है न, consumer guidance society of India भी है, एक NPO है यह, non-profit organization, consumer organization है, जिसकी स्थापना हुई है 1966 में, तो इसका जो target है, consumer को घटी या product या services बचाना है, मिलावटी, खाथ-पतार्थ, कम वजन वाले, या कम weight वाले product से, नकली या खतरनक दवाई हैं, इन सभी के बारे में, consumer को सिक्षा देना, knowledge देना, educate करना, सुरक्षा परदान करना, तो इन सभी के लिए इसकी स्थापना की गई है, किसकी? Consumer guidance society of India, consumer guidance society of India, 1966. Next question, the customer is the most important visitor on the ones our premises, it was said by the, हमारे building में, या हमारे परिस्तर में, सबसे अधिक, महतापुण, अंगतु, कस्ट, गराक होता है, ये किसने का, फिलिप कोटलर ने, निकोलस, केंटीफेंस, टीम दोरा, या पंडी जॉला नहरू, या महात्मा गांधी दोरा, सोच के देखो क्या होगा? ये बात, रियाल्टी में, महात्मा गांधी नहीं की थी, ये बात, महात्मा गांधी नहीं की होई है, ये वहाँ पर कोई कॉन्फरेंस चल रही थी, 1890 में, 1890 में कोई कॉन्फरेंस चल रही थी, दक्षिन अफरीका गांधा, तो वहाँ पर एक भाशन हुआ था, महात्मा गांधी जी का, तो वहाँ ने भाशन देते थी, उन्होंने ने बोला था, कि हमारे परिसर पर सर्वाधिक महत्तापुर्ण, जो इंपोर्टन है, वो क भाशन था, उसके टाइम पर किसने बोली थी बात है, महात्मा गांधी जी ने कहा था, तो ध्यान अखना, डेट टाइमिंग सब नोट कर लो, 1890 में, दक्षिन अफरीका, भाशन, राष्टपिता महात्मा गांधी की द्वारा, तो वहाँ पर उन्होंने बोली थी, और एक लाइन और भी गई थी, कि कस्टमर हमारे उपर डिपेंड नहीं है, हम कस्टमर के उपर डिपेंड है, तो यह चोटी-चोटी बात है, ध्यान अखना, इसलिए आपको चोटी-चोटी बात है, फिर से साथ-साथ बता रहा हूँ, इसलिए से बताना, किस ने बोला, कि वर्ष दो हो, उन्नी सो बास्टेट पे, उब्होगता अधिकारों की व्याक्या, विश्ट्री तुरूप से किस ने की थी, तो इसलिए से बताना, किस ने बोला, कि वर्ष दो हो, उन्नी सो बास्टेट पे, उब्होगता अधिकारों की व्याक्या, बहुत अच्छे रूप से किस ने की थी, ये की थी, एक्स प्रेजिएंट अउद अमरीका, मिस्टर जोन एफ केनेडी ने, ठीक है, 1962 में, पंदरा मार्च की बाता है, पंदरा मार्च उन कॉछर्स में, जो पहले के जो राष्ट पती है, जोन अफ केनेडी के दौरा की गई थी, ठीक है, तो इसी वज़ा से ना, हम पंदरा मार्च को, इंटरनेशनल कंजीवर डे भी बनाते हैं, इसी के चकर में हम क्या मनाते हैं, इंटरनेशनल कंजीवर डे, कब पंदरा बहुत ज़्यादा डेटेल में बात की थी, स्टेंपे, कंजीवर के बारे में, आगे कोशन क्या है मारा, विचीज़ प्रोसेस ऑफ दा मार्केटिंग कॉम्निकेशन, इन्वोलिंग, इन्फॉर्मेशन, पस्वेशन, एन्दा इंफुलेंसिस, कौन से मार्केटिंग कॉम्न के अंदर सब कुछ आजाता है, तो इसका उप्योग हम क्या करते हैं, अवसर के लिए हम देखते हैं, हमारे पास कौन सा अवसर सामने आ रहे हैं, कौन कौन सी ऑप्चिनटीज हैं, जो ऑप्चिनटी मार्केटिंग में ज्यादा यूज़ करते हैं इसको, प्रोमोशन, प्र ठीक है, तो यह विपन विश्यों के ततों में से एक है, तो यह है किसी पोड़क्ट या ब्रेंड के बारे में कस्टमर को अवेर करने के लिए, यह सेल्स इंक्रीज करने के लिए, यह ब्रेंड के पती लोयलिटी इंक्रीज करने के लिए, ब्रेंड के प्रतिम चाते हैं कि ह हमारा brand बहुत famous हो जाए सामने वाला हमारा brand में भुषा करें तो उसके लिए हम करते हैं यह परचार promotion फिक्या है which is the process of marketing communication involving information pursuing and the influences तो जिसने सूचना भी है परतिपादन भी यह पर भाव भी है तो that is promotion तो हमारे 55 questions complete हो चुके हैं आज 50 का target पर लेके जाल रहे हैं लगबग अभी तो 50 50 100 इतने तो 80 भी हुए है एक लास में कभी 50 भी हुए है 60 भी हुए है 70 भी तो आज हमने इतनी कोश्ट कवर करने हैं ज्यादा नहीं